हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज फिर एक नई recipe शेयर करूँगी मैं आप सभी के साथ। Recipe स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, recipe अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल Tammos Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और आज मैं शेयर करूँगी साबूदाना की खिचड़ी। खिली खिली साबूदाना की खिचड़ी आज हम बनाएंगे। यहाँ पर ली हूँ मैं 200 ग्राम साबूदाना। इसे मैं चार घंटे पहले भिगो कर रखी हूँ। एकदम अच्छी तरीके से भीग चुका है मेरा साबूदाना। आप अगर बनाओ तो चार घंटे से पाँच घंटा भिगा कर रखिएगा। जीरा ली हूँ, थोड़ी सी हरी मिर्ची, करी लीव्स, कड़ी पत्ता और 100 ग्राम ली हूँ मैं कच्चा सींग। 200 ग्राम साबूदाने के लिए 100 ग्राम ली हूँ मैं कच्चा सींग और घी। आप इसे तेल में भी बना सकते हैं, मैं घी में बना रही हूँ। सबसे पहले हम सींग को रोस्ट करेंगे, मूंगफली को रोस्ट कर कर लेंगे। हमारी मूंगफली अच्छी तरीके से रोस्ट हो चुकी है। मैं इसे अब निकाल लेती हूँ बाउल में। इसे ठंडी होने देंगे और फिर पीसेंगे हम। गरम मूंगफली पीसना नहीं है फ्रेंड्स। मूंगफली मेरी ठंडी हो चुकी है, अब मैं इसे पीस लेती हूँ। इसे हम दरदरा पीसेंगे फ्रेंड्स। देखिए एकदम फाइन पीसना नहीं है। और इसे मैं दरदरा पीस कर भिगे हुए साबूदाना में ऐड कर रही हूँ। फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी recipe अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फ्रेंड्स, जितने व्यूज़ आते हैं उतने लाइक्स नहीं मिल रहे हैं, प्लीज़ लाइक कर दीजिए। और दरदरी पिसी हुई सींग को हम अच्छी तरीके से साबूदाना में हाथों से मिला लेंगे फ्रेंड्स। अभी मैं नमक ऐड नहीं करूँगी। और ये हमारा सींग और साबूदाना मिल चुका है। एक चम्मच डाली हूँ घी, खाने वाले चम्मच से भरकर एक चम्मच घी ऐड की हूँ फ्रेंड्स। साबूदाना आप तेल में भी बनाइए, काफ़ी टेस्टी बनता है। घी को हम थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे, फिर इसमें डाल देंगे ज़ीरा। घी हमारा मेल्ट हो चुका है, अब ज़ीरा ऐड की हूँ। ज़ीरे को चटकने दीजिए और फिर डाल दीजिए इसमें कड़ी पत्ता, करी लीव्स। अब डालेंगे दो हरी मिर्ची कटी हुई। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं हरी मिर्च को। अच्छी तरीके से हम इसे मिला लेंगे। हमारा कड़ी पत्ता भी बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हुआ है मिर्ची के साथ और जीरे के साथ।
अब हम इसमें डाल देंगे साबूदाना। फ्रेंड्स, साबूदाने को अच्छे से चार से पाँच घंटा पहले भिगो कर रखिए, बहुत अच्छा बनता है साबूदाना। साबूदाना तो आप भी बनाते होंगे, एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह इसका टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा फ्रेंड्स। खिला खिला साबूदाना बनेगा, ना ही चिपकेगा हमारा साबूदाना। इसमें डाल रही हूँ नमक, मैं हाफ टी स्पून नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए फ्रेंड्स। मीडियम फ्लेम पे हम इसे अच्छी तरीके से मिलाते हुए पकाएंगे फ्रेंड्स। चम्मच को चलाते हुए पकाना है। फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करिए, अपने रिश्तेदारों से शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब वाला बटन है उसे प्रेस कर दीजिए और मेरे चैनल को सपोर्ट करिए फ्रेंड्स। मुझे आपके ही सपोर्ट की ज़रूरत है। और कुछ ही मिनटों में हमारा साबूदाना खिला खिला सा सॉफ्ट तैयार हो चुका है। आप इसमें नींबू निचोड़ कर खाइए, चाहे दही के साथ में खाइए। दही के साथ में भी बहुत टेस्टफुल लगता है खाने में। और आप देख सकते हैं एकदम खिला खिला साबूदाना है, कोई दाना चिपका नहीं है हमारा। आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिए फ्रेंड्स। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई recipe के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ़ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.